नमस्कार दोस्तों, हम अपना आज का जो टॉपिक है वो है पढ़ने जा रहे हैं मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री आज जो हमारा टॉपिक है क्या है दोस्तों? चीफ मिनिस्टर ऑफ राजस्थान या राजस्थान का मुख्यमंत्री हमको पढ़ना है। इसमें देखिए सबसे पहली बात, संविधान के संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार, संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार राज्यपाल की सहायता के लिए सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होगी, एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। जिसका प्रधान कौन होगा? चीफ मिनिस्टर होगा, जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा, मुख्यमंत्री उसका अध्यक्ष होगा। आप इस पद को इस तरह से समझो, जैसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है तो संविधान की व्यवस्था को चलाने के लिए कौन होता है? राष्ट्रपति। और राष्ट्रपति की सहायता के लिए एक होती मंत्री परिषद, इसका प्रधान होता है प्रधानमंत्री। ये संविधान के अनुच्छेद 174 में लिखा हुआ है। ठीक उसी प्रकार से राज्यों में राजनीतिक व्यवस्था को संचालित करने के लिए कौन होता है? संविधान के प्रतिनिधि के रूप में राज्यपाल। और राज्यपाल की सहायता के लिए कौन होता है? मंत्री परिषद, जिसका प्रधान कौन होता है? मुख्यमंत्री। ये बात अनुच्छेद एक में लिखी हुई है। इसका सरल मतलब ये हुआ, प्रधानमंत्री पूरे भारत की शासन व्यवस्था को चलाता है और मुख्यमंत्री एक राज्य विशेष की व्यवस्था को चलाता है, राज्य विशेष के शासन को चलाता है। तो एक व्यक्ति तो हो गया नाम मात्र का और दूसरा व्यक्ति हो गया वास्तविक। तो नाम मात्र का व्यक्ति कौन है? नाम मात्र का व्यक्ति हो गया केंद्र में तो हो गया कौन? राष्ट्रपति। और राज्य में कौन हो गया? केंद्र में तो हो गया राष्ट्रपति और राज्य में कौन हो गया? राज्यपाल। केंद्र में हो गया वास्तविक प्रधानमंत्री और राज्य में कौन हो गया? मुख्यमंत्री। तो यहाँ पे हम मुख्यमंत्री का टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री के टॉपिक के अंतर्गत मैंने आपके सामने एक सामान्य लाइन लिखी है, संविधान के अनुच्छेद एक के तहत राज्यपाल की सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान कौन होगा? मुख्यमंत्री होगा, जिसका नेतृत्व मुख्यमंत्री के द्वारा किया जाएगा। अब यहाँ पे राज्यपाल की सहायता से क्या तात्पर्य है? राज्यपाल विधानसभा के चुनाव के लिए क्या कर रहा है? चुनाव की व्यवस्था का आयोजन कर रहा है। मतलब कर तो रहा है राष्ट्रपति, प्रतिनिधित्व कौन कर रहा है? राज्यपाल। आप ये नहीं समझे कि राज्यपाल विधानसभा का चुनाव करवाता है। विधानसभा का चुनाव तो केंद्र की तरफ़ से और केंद्र से हो रहा है। विधानसभा का चुनाव का आयोजन केंद्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जा रहा है। लेकिन व्यवस्था के संदर्भ को देखने का कार्य कौन कर रहा है? राज्यपाल। क्योंकि राज्य में प्रतिनिधि कौन है? Who is the representative in state राज्य में राजनीतिक प्रतिनिधि कौन है? संविधान का प्रतिनिधि कौन है? राज्यपाल। इस प्रकार से मुख्यमंत्री के संदर्भ और अर्थ को हमने सामान्य तरीके से समझा। उसके बाद है अनुच्छेद एक एक कहता है, अनुच्छेद एक एक कहता है, दो, क्षमा चाहता हूँ, एक सौ दो कहता है, राज्यपाल अपने स्वयं विवेक को छोड़कर, राज्यपाल अपने स्वयं विवेक को छोड़कर, स्वयं विवेक को छोड़कर अन्य सभी कार्य, अन्य सभी कार्य मंत्री परिषद की सलाह से करेगा। मंत्री परिषद की सलाह से करेगा। इसको किसको? स्वयं विवेक के कार्य को छोड़कर अन्य सभी कार्य मंत्री परिषद की सलाह से करेगा। और अनुच्छेद एक एक के तहत, एक के तहत सीएम की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा की जाती है। और सीएम की सिफारिश पर, चीफ मिनिस्टर की सिफारिश पर राज्यपाल अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। उसकी रिकमेंडेशन के आधार पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। इसमें कंडीशन है, जिस व्यक्ति को विधानसभा में बहुमत होता है, जिस व्यक्ति का विधानसभा में बहुमत होता है, ये बात भी आपको ध्यान रहनी चाहिए। विधानसभा में वीएस में मतलब विधानसभा में बहुमत दल का नेता, बहुमत दल का नेता, विधानसभा में बहुमत दल का नेता। उसके बाद मुख्यमंत्री क्या करता है? मुख्यमंत्री राज्यपाल मुख्यमंत्री उसी व्यक्ति को नियुक्त करता है, नियुक्त करता है जिसका विधानसभा में बहुमत हो, जिसका विधानसभा में मेजोरिटी हो, विधानसभा में बहुमत हो। अगर विधानसभा में बहुमत नहीं है तो वह उसे नियुक्त नहीं करेगा, उसे वह अपॉइंट नहीं करता है, उसे पद के ऊपर वह स्थापित नहीं करता है। आप, मैं आपको बता दूँ, मुख्यमंत्री पद का सर्जन, मुख्यमंत्री पद का सर्जन 24 जनवरी 1950 को हुआ था। 24 जनवरी 1950 को हुआ था। चीफ मिनिस्टर पोस्ट का सृजन 24 जनवरी 1950 को हुआ था। इस पोस्ट का सृजन। मैं समझता हूँ बात आपको समझ में आ गई होगी भली भांति प्रॉपर। अब देखिए आगे बढ़ेंगे, मैं उसी तरीके से आपको बताता हूँ ताकि आपको चीजें समझ में आए। मुख्यमंत्री संबंधी प्रावधान, मुख्यमंत्री संबंधी प्रावधान, नियुक्ति, शपथ, त्यागपत्र, न्यूनतम उम्र, अधिकतम उम्र, वेतन, प्रथम, वर्तमान कार्यकाल। देखिए नियुक्ति, शपथ, त्यागपत्र, न्यूनतम उम्र, कार्यकाल, प्रथम, वर्तमान। देखिए मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है?
राज्यपाल। मुख्यमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। मुख्यमंत्री त्यागपत्र किसको देता है? राज्यपाल। न्यूनतम उम्र कितनी होती है? 25 वर्ष। कार्यकाल कितना है? पाँच वर्ष। या विधानसभा में बहुमत रहने तक, जब तक उसका विधानसभा में बहुमत है तब तक वह पद पर रहेगा। पहला कौन बना? पहला मुख्यमंत्री राजस्थान का। इसमें दो हैं, मनोनीत, मनोनीत और निर्वाचित। मनोनीत और निर्वाचित। मनोनीत तो बने थे हीरालाल शास्त्री। मनोनीत तो कौन थे? हीरालाल शास्त्री। और निर्वाचित कौन थे? टीकाराम पालीवाल। टीकाराम पालीवाल ये जो है राजस्थान के निर्वाचित मुख्यमंत्री थे, प्रथम, प्रथम निर्वाचित और प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री। तो आपको ध्यान रखना चाहिए, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। त्यागपत्र किसको देगा? राज्यपाल। न्यूनतम उम्र 25 वर्ष, कार्यकाल 5 वर्ष, विधानसभा में बहुमत रहने तक। प्रथम मनोनीत कौन हुआ? हीरालाल शास्त्री। प्रथम निर्वाचित कौन हुआ? हीरालाल। प्रथम निर्वाचित कौन हुआ? ये। और यहाँ पे ये प्रथम, और ये भी क्या है? ये भी क्या है? प्रथम। अब प्रथम में दोनों का स्वरूप क्या हो गया? ये तो प्रथम कैसे है? निर्वाचित। ये प्रथम कैसे है? मनोनीत। वर्तमान में कौन है? अशोक गहलोत। वो एक अलग इश्यू, अपन आगे पढ़ जाएँगे, उसमें पढ़ लेंगे। अब देखो मुख्यमंत्री के बारे में और तथ्यों को अपन अगर इसमें आगे बढ़ते हैं, इसको आगे चलाते हैं। मुख्यमंत्री का कार्यकाल या यदि संसद विधानसभा का, यह अलग तथ्य है थोड़ा सा, विधानसभा का कार्यकाल, यदि संसद विधानसभा का कार्यकाल बढ़ाती है अनुच्छेद एक सौ बहत्तर के तहत बढ़ाती है, तो मुख्यमंत्री का, मुख्यमंत्री का कार्यकाल भी बढ़ेगा। मुख्यमंत्री का कार्यकाल भी ऑटोमेटिक है बढ़ जाएगा। मुख्यमंत्री का कार्यकाल भी इसमें जो है ऑटोमेटिक स्वाभाविक रूप से बढ़ जाएगा। अब इसमें योग्यता है, बेसिक योग्यता क्या होनी चाहिए? उसकी चीफ मिनिस्टर की योग्यता, वह दोनों सदनों में से, यदि एक ही सदन है विधानसभा तो विधानसभा, दोनों सदनों में से किसी एक सदन का, किसी एक सदन का सदस्य होना चाहिए, एक सदन का सदस्य होना चाहिए। ध्यान रहे, यदि वो दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं है तो उसको छह महीने के भीतर मेंबरशिप लेनी होगी। यह बेसिक रूल है, यह आधारभूत नियम है कि अगर वह दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं है तो उसको छह महीने के भीतर एक पद के ऊपर स्थापित होना होगा, या तो विधानसभा का सदस्य है या फिर उसको विधान परिषद का सदस्य बनना होगा। इस प्रकार से इस कार्य प्रणाली के अंतर्गत यह निर्धारण किया गया है मुख्यमंत्री के कार्य व्यवस्था के अंतर्गत। नेक्स्ट, इसी बात को आगे बढ़ाते हैं कि मुख्यमंत्री अपनी कार्य प्रणाली को किस प्रकार से अंजाम देता है, कैसे वह स्थापित होता है। मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री को नियुक्ति के समय बहुमत सिद्ध नहीं करना होता, उसे बहुमत सिद्ध करने के लिए, बहुमत सिद्ध करने के लिए एक माह का समय राज्यपाल द्वारा दिया जाता है। उसको कितने महीने का समय राज्यपाल के द्वारा दिया जाता है? एक महीने का समय राज्यपाल द्वारा दिया जाता है। अगली बात, यदि विधानसभा में मुख्यमंत्री का बहुमत न रहे, यदि विधानसभा में मुख्यमंत्री का बहुमत न रहे तो उसे राज्यपाल द्वारा बर्खास्त किया जा सकेगा। तो उसे राज्यपाल बर्खास्त कर सकता है। उसको कौन बर्खास्त कर सकता है? राज्यपाल उसको बर्खास्त कर सकता है। ये इसमें नियमबद्धता है। तो अब तक की बातों को मैं एक मिनट में रिपीट करके बताता हूं ताकि आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रहे। देखिएगा, सबसे पहली बात, अनुच्छेद एक मुख्यमंत्री। संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार राज्यपाल की सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान कौन होगा? मुख्यमंत्री। अगली बात, अनुच्छेद एक दो, राज्यपाल अपने स्वयं विवेक को छोड़कर अन्य सभी कार्य मंत्री परिषद की सलाह से करेगा। राज्यपाल, इसीलिए तो न्यायालय में उत्तरदायी नहीं होता हो। अनुच्छेद एक एक कहता है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और सीएम की सिफारिश पर राज्य अन्य मंत्रियों की, सीएम की सिफारिश पर राज्यपाल राज्यपाल अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। राज्यपाल अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है और मुख्यमंत्री उसी को नियुक्त करता है जिसका विधानसभा में बहुमत होता है। यानी विधानसभा में बहुमत दल के नेता को ही वह मुख्यमंत्री नियुक्त करता है। अगली बात है, राज्यपाल मुख्यमंत्री उसी व्यक्ति को नियुक्त करता है जिसका विधानसभा में बहुमत हो, और इस पद का सर्जन हुआ था 24 जनवरी 1950। मुख्यमंत्री संबंधी प्रावधान, नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल। शपथ राज्यपाल, त्यागपत्र राज्यपाल, न्यूनतम उम्र 25 वर्ष। यह आंकड़ा ध्यान रखना आप तो, यह बहुत महत्वपूर्ण चीज है। तो न्यूनतम उम्र 25 वर्ष, कार्यकाल 5 वर्ष या विधानसभा में बहुमत रहने तक। पहला मनोनीत मुख्यमंत्री कौन बना? हीरालाल शास्त्री। और प्रथम निर्वाचित कौन हुआ? टीकाराम पालीवाल। पहला कौन हुआ? टीकाराम पालीवाल। यदि संसद विधानसभा का कार्यकाल बढ़ाती है, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर के तहत बढ़ाया जाता है। यदि संसद विधानसभा का कार्यकाल बढ़ाती है आर्टिकल अंडर 172 अनुच्छेद एक सौ बहत्तर के तहत, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? ऐसी स्थिति में मुख्यमंत्री का कार्यकाल भी ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। अब उसकी एकमात्र योग्यता यह मानी जाती है, वह दोनों सदनों में से किसी एक सदन का सदस्य होना चाहिए। अब एक सदन का सदस्य तभी बनेगा जब वो एमपी एमएलए बनने की योग्यता पूरी करता हो या एमएलसी बनने की योग्यता पूरी करता हो। मुख्यमंत्री को नियुक्ति के समय बहुमत सिद्ध नहीं करना होता। मुख्यमंत्री को नियुक्ति के समय बहुमत सिद्ध नहीं करना होता, उसे बहुमत सिद्ध करने के लिए एक महीने का समय दिया जाता है। यदि विधानसभा में मुख्यमंत्री का बहुमत न रहे तो राज्यपाल उसको सस्पेंड कर सकता है, राज्यपाल उसको बर्खास्त कर सकता है, राज्यपाल उसको बर्खास्त कर सकता है। अब मैं आपको बताऊंगा राजस्थान के मुख्यमंत्रियों के बारे में कुछ विशेष आंकड़े, जिनका पिछली जूनियर अकाउंटेंट में भी एक प्रश्न आया था इसी तरह का, वो अपन चर्चा करने जा रहे हैं। देखिए।
सबसे पहले मुख्यमंत्री, प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री, प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री, प्रथम निर्वाचित व मनोनीत मुख्यमंत्री, पहला निर्वाचित और मनोनीत मुख्यमंत्री। उसके बाद है सर्वाधिक कार्यकाल, सर्वाधिक कार्यकाल वाला मुख्य मंत्री, न्यूनतम कार्यकाल वाला मुख्यमंत्री, न्यूनतम कार्यकाल वाला मुख्य मंत्री, जिसका न्यूनतम कार्यकाल रहा हो, न्यूनतम कार्यकाल वाला मुख्यमंत्री। पद पर मृत्यु। वे अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री, पद पर जिसकी मृत्यु हो गई हो और अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री हो। उसके बाद है प्रथम महिला मुख्यमंत्री, प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री, पहला गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री, प्रथम दलित मुख्यमंत्री, प्रथम दलित मुख्यमंत्री, प्रथम आईसीएस अधिकारी मुख्यमंत्री। पहला आईसीएस ऑफिसर चीफ मिनिस्टर कौन बना? प्रथम आईसीएस ऑफिसर मुख्यमंत्री। ये तथ्य इतने महत्वपूर्ण हैं आपके एग्जाम की दृष्टि से, इनमें सीधे सीधे प्रश्न मिलते हैं। एग्जाम में यूँ के यूँ पेपर में प्रश्न आपको प्राप्त होने की संभावना इनसे बनती है। अब इनके अपन उत्तर निकालते हैं। यहाँ देखिए, इनके आंसर निकालते हैं। सबसे पहले अपन, सबसे पहले प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री। उसके बाद प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री, पहला निर्वाचित मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल। ये कई एग्जाम में आता है, जूनियर अकाउंटेंट, टीचर के एग्जाम कईयों में पूछे बार पूछा हुआ, जूनियर अकाउंट में आया हुआ, टीचर में भी आया हुआ, कई एग्जाम में पूछे हुए हैं। फिर अब प्रथम निर्वाचित व मनोनीत मुख्यमंत्री, निर्वाचित भी हुआ और मनोनीत भी हुआ, ये कौन है? यहाँ पे जय नारायण व्यास, जय नारायण व्यास। उसके बाद है सर्वाधिक कार्यकाल किसका रहा? सर्वाधिक कार्यकाल की बात की जाए तो मोहनलाल सुखाड़िया, मोहनलाल सुखाड़िया। और सबसे कम कार्यकाल हीरालाल शास्त्री, हीरालाल शास्त्री। पद पर मृत्यु और अल्पसंख्यक, पद पर मृत्यु और अल्पसंख्यक, यहां मैं आपको बता दूं इनका कार्यकाल सत्रह वर्ष रहा था। प्रथम पद पर मृत्यु और अल्पसंख्यक ये कौन है? बरकतुल्ला खां। इनका स्टेडियम बना हुआ जोधपुर में, बरकतुल्ला खां। उसके बाद है प्रथम महिला मुख्यमंत्री राजस्थान में वसुंधरा राजे सिंधिया, वसुंधरा राजे सिंधिया। उसके बाद है प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री भैरव सिंह शेखावत। उसके बाद है प्रथम दलित मुख्यमंत्री, पहला दलित मुख्यमंत्री कौन था? तो यहां पे जगन्नाथ पहाड़िया।
जगन्नाथ है पहाड़िया। उसके बाद है प्रथम आईसीएस अधिकारी मुख्यमंत्री कौन बना? C S Venkatachari. C S Venkatachari. अपन इसको रिपीट करते हैं व्यवस्थित तरीके से। पहला मनोनीत मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री, प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल, प्रथम निर्वाचित व मनोनीत मुख्यमंत्री जयनारायण व्यास, सर्वाधिक कार्यकाल वाला मुख्यमंत्री मोहनलाल सुखाड़िया, सबसे कम कार्यकाल वाला मुख्यमंत्री हीरालाल देवपुरा, हीरालाल ये देवपुरा, भूलवश लिख दिया मैंने, हीरालाल देवपुरा, शास्त्री नहीं है, हीरालाल देवपुरा। फिर है पद पर मृत्यु और अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री बरकतुल्ला खां, बरकतुल्ला खां। उसके बाद है प्रथम महिला मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया, प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री भैरव सिंह शेखावत 1977 में जनता पार्टी से बने थे। पहला दलित मुख्यमंत्री जगन्नाथ पहाड़िया, प्रथम आईसीएस अधिकारी मुख्यमंत्री सी एस वेंकटाचारी। इस प्रकार से मुख्यमंत्री के बारे में, राजस्थान के मुख्यमंत्री के बारे में ये कुछ विशेष आंकड़े हैं जो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किए, आपको समझाने का प्रयास किया। उसके बाद और भी इसके अलावा जो प्रश्न बनते हैं वो अपन देखेंगे। तो देखिए मित्रों, सबसे पहले दो बार सीएम, दो बार मुख्यमंत्री, दो बार मुख्यमंत्री बनने वाले व्यक्ति या दो बार मुख्यमंत्री कौन बना था? दो बार मुख्यमंत्री पद को सुशोभित करने वाले व्यक्ति जयनारायण व्यास, जयनारायण व्यास। उसके बाद आते हैं शिवचरण माथुर, शिवचरण, जयनारायण व्यास, शिवचरण माथुर। और तीसरा व्यक्ति इसमें कौन हो जाएगा? इसमें तीसरा व्यक्ति हो जाएगा वसुंधरा राजे, वसुंधरा राजे, वसुंधरा राजे सिंधिया। इसी प्रकार तीन बार मुख्यमंत्री, तीन बार मुख्यमंत्री पद को सुशोभित करने वाले व्यक्ति, तीन बार सीएम पोस्ट को सुशोभित करने वाले व्यक्ति मोहनलाल सुखाड़िया, मोहनलाल सुखाड़िया, भैरव सिंह शेखावत, इनको आधुनिक राजस्थान का निर्माता भी कहते हैं, इनको आधुनिक राजस्थान का निर्माता भी कहा जाता है, इनको आधुनिक राजस्थान का निर्माता भी कहा जाता है। मोहनलाल सुखाड़िया, भैरव सिंह शेखावत, भैरव सिंह शेखावत, हरिदेव जोशी हरिदेव जोशी और अशोक गहलोत। अशोक गहलोत। मित्रों, यही प्रश्न संभवतया लास्ट जूनियर अकाउंटेंट में था। तीन बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने वाले व्यक्ति कौन कौन हैं? तीन बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने वाले व्यक्ति, अभी अशोक गहलोत तो अभी बने 18 में, वो पेपर तो पहले हो चुका था तो ये प्रश्न संभवतया आपके एग्ज़ाम में जो है जूनियर अकाउंटेंट में पूछा गया था और ग्रेड में संभवतया वो प्रश्न शिक्षक में पूछा हुआ प्रश्न है। उसके बाद है तीन बार मनोनीत होने वाले मुख्यमंत्री, यहाँ पे तो तीन बार मुख्यमंत्री, अब ये तो है निर्वाचित, ये तो कैसे है निर्वाचित, अब है तीन बार मनोनीत मुख्यमंत्री, तीन बार मनोनीत होने वाले मुख्यमंत्री कौन कौन है? सबसे पहले तो कौन? सी एस वेंकटाचारी। ये कुछ आंकड़े इस तरह के दोस्तों, इसलिए मेरे को लिखना पड़ रहा है। सी एस वेंकटाचारी। दूसरे आते हैं, इसके बाद पश्चात हम बात करें सी एस वेंकटाचारी, फिर आते हैं हीरालाल शास्त्री, जय नारायण व्यास। ये तीन व्यक्ति हैं, जय नारायण व्यास। मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं, सबसे पहले तो इसमें कौन थे? यहाँ पे हीरालाल शास्त्री। सबसे पहले तो कौन थे इसमें? हीरालाल शास्त्री। प्रथम अगर पूछा जाए कि प्रथम मनोनीत कौन था बिना चुनाव के, तो हीरालाल शास्त्री। फिर इसके पश्चात हम बात करें, ये आईसीएस जयनारायण व्यास आईसीएस ऑफिसर थे, फिर इनको दिल्ली वापस भेज दिया गया, तो उसके पश्चात इनको तुरंत मनोनीत किया गया था। इनके कार्यकाल में इलेक्शन हुआ था, इनके कार्यकाल में चुनाव हुआ था, मतलब इनके मुख्यमंत्री रहते हुए चुनाव हुआ था, कुछ इस तरह का घटनाक्रम था। तो आपको ध्यान रखना है, तीन मुख्यमंत्री जो मनोनीत है राजस्थान में वो कौन कौन है ये, तो दो बार मुख्यमंत्री जयनारायण व्यास, शिवचरण माथुर और वसुंधरा राजे। तीन बार मुख्यमंत्री निर्वाचित हुए मोहनलाल सुखाड़िया, भैरव सिंह शेखावत, हरिदेव जोशी, अशोक गहलोत। इनको आधुनिक राजस्थान का निर्माता कहा जाता है। और तीन बार मुख्यमंत्री मनोनीत होने वाले व्यक्ति कौन है? सी एस वेंकटाचारी, हीरालाल शास्त्री और जयनारायण व्यास। और एक बात बता दो आपको, टीकाराम पालीवाल राजस्थान के ऐसे मुख्यमंत्री हैं, टीकाराम पालीवाल राजस्थान के ऐसे मुख्यमंत्री जो पहले मुख्यमंत्री बने, उसके बाद में उप मुख्यमंत्री बने। पहले मुख्यमंत्री बनते हैं और इसके पश्चात वे उप मुख्यमंत्री पद को सुशोभित करते हैं, उप मुख्यमंत्री पद के ऊपर स्थापित होते हैं। इस प्रकार से मुख्यमंत्री के बारे में ये कुछ विशेष आंकड़े मैंने आपको समझाए। अब हम बात करते हैं मुख्यमंत्री के कार्य।
मुख्यमंत्री के कार्य। सीएम काम क्या करता है? What is the fundamental function of chief minister? ध्यान रहे, एक प्रश्न आता है, मुख्यमंत्री के कर्तव्यों का वर्णन कौन से अनुच्छेद में है? मुख्यमंत्री के कर्तव्यों का वर्णन संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में है। मुख्यमंत्री के कर्तव्यों का वर्णन या दायित्वों का वर्णन संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में है। अब इसमें यहाँ एक सौ सड़सठ के और एक सौ सड़सठ ख, ये आर्टिकल आप ध्यान रखना, आर्टिकल मैनर का थोड़ा सा दिमाग में आप रखना। और 167 गए तो क्या कहता है कि मुख्यमंत्री राज्यपाल को, मुख्यमंत्री राज्यपाल को समस्त प्रशासनिक सूचना देगा। मुख्यमंत्री राज्यपाल को समस्त प्रशासनिक सूचना देगा, टोटल एडमिनिस्ट्रेटिव इंफॉर्मेशन देगा। नंबर दो, राज्यपाल द्वारा राज्यपाल द्वारा मांगे जाने पर, राज्यपाल द्वारा मांगे जाने पर सीएम समस्त सूचना देगा। राज्यपाल द्वारा मांगे जाने पर समस्त सूचना देगा। और 167 ग कहता है, राज्यपाल का यह विशेष अधिकार है कि राज्य का कोई मंत्री, यह प्रश्न इतना इंपॉर्टेंट नहीं, मैं बोल के बता देता हूं, राज्यपाल का यह विशेष अधिकार है कि राज्य का कोई मंत्री बिना मंत्री परिषद की सलाह के किसी बिंदु के ऊपर निर्णय कर लेता है तो राज्यपाल के कहे जाने पर मुख्यमंत्री उसको मंत्री परिषद के सामने विचार के लिए प्रस्तुत करवाता है। तो यह एक तरह से राज्यपाल का विशेषाधिकार है, यह राज्यपाल का विशेषाधिकार है। ये राज्यपाल का क्या है? विशेषाधिकार। यह राज्यपाल के विशेषाधिकार के नाम से इसको जाना जाता है। यानी यदि राज्य का कोई मंत्री बिना मंत्री परिषद से सलाह किए वह कोई डिसीजन कर लेता है और राज्यपाल से अपेक्षा किए जाने पर मुख्यमंत्री उसको विचार के लिए प्रस्तुत करवाता है, उसको डिस्कशन के लिए प्रस्तुत करवाता है, तो मुख्यमंत्री के ये बेसिक कर्तव्य बनते हैं, आधारभूत कर्तव्य बनते हैं, जिनका वह निर्वहन किसके संदर्भ में करता है? राज्यपाल के संदर्भ में करता है। अब आते हैं मुख्यमंत्री के विधानसभा के प्रति कर्तव्य। मुख्यमंत्री के विधान सभा के प्रति कर्तव्य। विधानसभा के प्रति उसकी क्या ड्यूटीज़ बनती हैं? विधानसभा के प्रति उसका क्या कर्तव्य बनता है? नंबर एक, पहला है विधानसभा का विधानसभा का सत्र आहूत करने व सत्रावसान करने के बारे में राज्यपाल को सलाह देना, राज्यपाल को एडवाइस देना, राज्यपाल को सलाह देने का कार्य करता है। फिर है विधानसभा को भंग करने, विधानसभा को भंग करने के बारे में सलाह देना। विधानसभा को भंग करने के बारे में वह राज्यपाल को सलाह देता, लेकिन विधानसभा के संदर्भ में उसकी ये ड्यूटी बनती है। विधानसभा के समक्ष सरकार की नीति प्रस्तुत करना, विधानसभा के समक्ष सरकार की पॉलिसी को प्रेजेंट करना, उसकी नीति को प्रस्तुत करने का कार्य करता है। विधानमंडल को समय समय पर समय समय पर संबोधित करना, संबोधित कर राज्य की स्थिति से अवगत कराना। संबोधित करके वह राज्य की स्थिति से राज्य को अवगत कराता है कि राज्य की यह स्थिति चल रही है, राज्य इस प्रकार से। अब जैसे वर्तमान में कोविड का टाइम चल रहा है तो कोविड के टाइम पर वह क्या करेगा, कोविड के समय पर वह वीसी के माध्यम से, जैसे अशोक गहलोत बार बार वीसी के माध्यम से संबोधित करते हैं, जनता को बताते हैं कि कोविड के क्या हालात चल रहे हैं। इस प्रकार से मुख्यमंत्री के विधानसभा के प्रति ये कर्तव्य बनते हैं। इसी क्रम में आगे हम बात करते हैं मुख्यमंत्री के कर्तव्यों के बारे में। अगला पॉइंट आता है मंत्री परिषद के संदर्भ में। मंत्री परिषद के संदर्भ में कर्तव्य, मंत्री परिषद के संदर्भ में कर्तव्य, इसके बारे में उसके क्या कर्तव्य होते हैं। नंबर एक, मैं आपको मंत्री परिषद मंडल में अंतर बताऊँगा अभी। मंत्रियों में विभागों का बंटवारा करना, मंत्रियों में विभागों का बंटवारा करना। फिर आता है विभागों में समन्वय। किसी मंत्री ने त्यागपत्र दे दिया तो किस मंत्री को, कौन से डिपार्टमेंट के मिनिस्टर को वह कार्यभार दिया जाएगा, विभागों में समन्वय करना। और सीएम निर्धारित करता है, सीएम निर्धारित करता है कि कौन सा मंत्री या कौन सा व्यक्ति, कौन सा मंत्री किस विभाग में सहायक की भूमिका, सहायक की भूमिका निभाएगा। कौन सा मंत्री किस डिपार्टमेंट में सहायक की भूमिका का निर्वहन करेगा, सहायक की भूमिका निभाएगा। फिर है मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता करना। मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता करने का कार्य भी उसी के द्वारा किया जाता है। मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता करने का कार्य भी उसी के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा इसके अलावा वह क्या करता है? मुख्यमंत्री सीएम के, सीएम का त्यागपत्र मंत्री परिषद का, मंत्री परिषद का त्यागपत्र माना जाएगा। इसी को कहते हैं सब एक साथ डूबते हैं, सब एक साथ तैरते हैं। इसी को कहते हैं कि सब एक साथ डूबते हैं और सब एक साथ तैरते हैं। यानी एक गया, यानी मुख्यमंत्री ने त्यागपत्र दे दिया तो फिर सभी का त्यागपत्र माना जाएगा, सभी का यह रिजाइन क्लिक माना जाएगा। नेक्स्ट, इसी संदर्भ में एक बात और मैं बहुत महत्वपूर्ण आपको बता देता हूं। अनुच्छेद 164 वन में उल्लेख है, में स्पष्ट उल्लेख है कि राज्यपाल, राज्यपाल मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड व उड़ीसा, झारखंड व उड़ीसा राज्य में एक, राज्य में एक जनजातीय मंत्री की नियुक्ति करेगा, जनजातीय मंत्री की नियुक्ति करेगा। मूल संविधान में, मूल संविधान में बिहार, मूल संविधान में बिहार शब्द था, मूल संविधान में बिहार शब्द था, जिसे चौरानवे में संशोधन 94 नंबर के संशोधन, चौरानवे संशोधन 2006 द्वारा, 2006 द्वारा बदलकर, इसको 2006 के द्वारा बदलकर बिहार शब्द को हटाकर, बिहार शब्द को हटाकर बिहार शब्द को हटा दिया गया या बिहार शब्द को इसमें से जो है हटा दिया गया और शब्द को हटा करके यहाँ पर उसकी जगह छत्तीसगढ़ व झारखंड जोड़ा गया। छत्तीसगढ़ व झारखंड जोड़ा गया। छत्तीसगढ़ और झारखंड शब्द को जोड़ा गया। ये एक विशेष तथ्य है जो इस संशोधन के द्वारा किया गया था। अनुच्छेद एक एक में साफ ये लिखा हुआ है। अब मैं आपको मंत्री परिषद और मंडल में अंतर बताता हूं कि मंत्री परिषद और मंडल में क्या भिन्नता होती है, उसमें क्या अंतर होता है, आधारभूत अंतर क्या होता है मंत्री परिषद और मंत्री मंडल। देखिए, मंत्री परिषद व मंत्री मंडल, मंत्री परिषद और मंत्री मंडल, इसका अंतर समझेंगे। मैं आपको पहले बता देता हूं, मंत्री परिषद में तीन प्रकार के मंत्री होते हैं। तो राज्य मंत्री परिषद अनुच्छेद, राज्य मंत्री परिषद संविधान के कौन से अनुच्छेद में वर्णित है? राज्य मंत्री परिषद अनुच्छेद एक में वर्णित है, एक में वर्णित है। इसमें क्या होता है, तीन प्रकार के मंत्री होते हैं। कितने? तीन प्रकार के मंत्री इसमें होते हैं। There are three type minister, तीन प्रकार के मंत्री होते हैं। एक तो होते हैं कैबिनेट मंत्री, दूसरे होते हैं राज्य मंत्री, तीसरे होते हैं उपमंत्री। इनको बोला जाता है मंत्री मंडल और इन्हीं को बोला जाता है मुख्य विभाग के मंत्री, मुख्य विभाग के मंत्री, मेन मेन डिपार्टमेंट के मिनिस्टर या मुख्य विभाग के मंत्री के नाम से भी इनको जाना जाता है, मुख्य विभाग के मंत्री। तो कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्री। सरल भाषा में समझ लो, मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग मूल संविधान में नहीं था। मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग मूल संविधान में नहीं था। यह केंद्र वाले मंत्रिमंडल में जोड़ा गया, केंद्र वाले मंत्रिमंडल में जोड़ा गया। चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा यह शब्द जोड़ा गया था। चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा इस शब्द को जोड़ा गया था। तो कैबिनेट मंत्रियों की सहायता के लिए कौन होते हैं? ये इनके सहायक। और इनकी सहायता के लिए कौन होते हैं? इनकी सहायता के लिए कौन होते हैं? ये। तो ये इनके सहायक हो गए, ये इनके सहायक और ये इनके सहायक। तो कैबिनेट मंत्रियों की सहायता के लिए राज्य मंत्री, राज्य मंत्री की सहायता के लिए उपमंत्री। इसको आप ऐसे समझो, <clears throat> कभी-कभी किसी डिपार्टमेंट को स्वतंत्र प्रभारी मंत्री बना देते हैं। कभी-कभी किस, किसी डिपार्टमेंट के मंत्री को स्वतंत्र प्रभारी मंत्री बना देते हैं। वो मंत्री कैबिनेट मंत्री नहीं होता, उसको कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया जाता है। जैसे पिछली बार जो है गोविंद सिंह डोटासरा राजस्थान के शिक्षा मंत्री थे, तो बेसिकली शिक्षा राज्य मंत्री थे और स्वतंत्र प्रभार था, मतलब कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त था उनको, कैबिनेट मंत्री के रूप में नहीं थे वो, तो स्वतंत्र प्रभार मंत्री के रूप में उनको स्थापित किया जाता है। तो जब किसी राज्य मंत्री को कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया जाता है तो उसको स्वतंत्र प्रभार मंत्री कहते हैं। एक तो ये बात ध्यान रखो आप। दूसरी बात है कि ये जो उपमंत्री की व्यवस्था है, ये सामान्यतः उपमंत्री नहीं बनाए जाते। जनरली डेप्यूटी, ये जो सब मिनिस्टर हैं, ये उपमंत्री नहीं बनाए जाते हैं। तो जैसे राजस्थान का गृह मंत्री कौन है अभी? अशोक गहलोत। अब अशोक गहलोत मान लीजिए कि अपनी सहायता के लिए दो मंत्री बना देते हैं, एक गृह राज्य मंत्री ए और दूसरा गृह राज्य मंत्री बी। एक गृह राज्य मंत्री ए और दूसरा गृह राज्य मंत्री बी। तो वो दोनों क्या करेंगे, उनको दोनों को कार्यभार दे दिया कि आप इतने जिलों के बारे में देखो और आप इन जिलों के बारे में देखो। तो अगर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जो कि गृह मंत्री हैं, उनको अगर रिपोर्ट देनी है तो आधे राज्य, आधे जिले, आधे गलत शब्द बोल दिया मैंने, केंद्र में राज्य और राज्य में जिले, तो आधे जिलों की रिपोर्ट ए देगा और आधे जिलों की रिपोर्ट बी देगा। तो कैबिनेट मंत्री की सहायता के लिए कौन हो गया? राज्य मंत्री। अब नाम तो इसका कैबिनेट मंत्री में जैसे गृह मंत्री और सेकंड कैटेगरी में, कैटेगरी में सहायता के लिए है तो कहलाएगा गृह राज्य मंत्री। राज्य शब्द साथ में जुड़ जाएगा, यानी डिपार्टमेंट का नाम और राज्य शब्द जुड़ जाएगा केवल। केंद्र में भी इनको यही बोला जाता है, राज्य में यही बोला जाता है। केंद्र में इनको मंडल बोलते हैं, या केंद्र में इनको क्या बोलते हैं, केंद्र में इनको जो है एक तरह से मंत्रालय बोला जाता है और राज्य में इनको विभाग के नाम से जाना जाता है। तो कैबिनेट मंत्री के लिए सहायता के लिए राज्य मंत्री, राज्य मंत्री की सहायता के लिए उपमंत्री। अब इसमें क्या होता है, एक पद होता है उसको कहते हैं संसदीय सचिव। क्या होता है?
संसदीय सचिव। संसदीय सचिव पद की शुरुआत फोर्थ विधानसभा में, फोर्थ विधानसभा में मोहनलाल सुखाड़िया द्वारा की गई थी। मोहनलाल सुखाड़िया के द्वारा की गई थी। संसदीय सचिव। संसदीय सचिव क्या होते हैं? जैसे राजस्थान की विधानसभा में 200 सदस्य हैं। अब दोस्तों 200 सदस्य हैं और किसी पार्टी को छियानवे सीट मिली, अब उसको सरकार बनाने के लिए पाँच सीट चाहिए, तो पाँच सीट दूसरी पार्टी से लेंगे। अब दूसरी पार्टी के व्यक्ति आ तो जाएँगे, लेकिन वो कहेंगे हमको मंत्री बनाओ, हमको मंत्री पद के ऊपर स्थापित करो। अब उनको मंत्री पद के ऊपर स्थापित किया नहीं जा सकता, तो फिर क्या किया जाता है, उनको जो है केवल संसदीय सचिव बना देते हैं विभागों में संसदीय सचिव। इसमें संसदीय सचिव की नियुक्ति और शपथ का कार्य मुख्यमंत्री करता है। ये ऑथेंटिक ध्यान रखना आप कि इनकी नियुक्ति और शपथ का कार्य मुख्यमंत्री के द्वारा किया जाता है। राजस्थान में इनकी शुरुआत चौथी विधानसभा में मोहनलाल सुखाड़िया ने की थी, तो संसदीय सचिव। तो एक तो हो गया कैबिनेट मंत्री, एक हो गया राज्य मंत्री, एक हो गया उपमंत्री, इन्हीं के साथ ये भी थे और इस प्रकार से मोहनलाल सुखाड़िया के द्वारा की गई थी। यद्यपि केंद्र में तो उन्नीस सौ सड़सठ के बाद संसदीय सचिव बनाए नहीं गए हैं और राज्य केंद्र में उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद उपमंत्री नहीं बनाए गए। वैसे राज्यों में भी सामान्यतः उपमंत्री नहीं बनाए जाते हैं, इनको बनाने की परंपरा बंद कर दी गई। अब मैं आपको इनकी संख्या का नियम बना दे, बता देता हूं कि इनकी संख्या का क्या नियम है। मंत्री परिषद की संख्या देखिए, इक्यानवे में 91 संशोधन 2003 के अनुसार, 2003 के अनुसार केंद्र में लोकसभा और राज्य में विधानसभा, राज्य में विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के, केंद्र में लोकसभा और राज्य में विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक, 15% से अधिक तथा संख्या में 12 से कम, संख्या में 12 से कम सदस्यों को मंत्री नहीं बना सकते, और दिल्ली के लिए या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए 10 प्रतिशत मंत्री बनाने का नियम है। 10 प्रतिशत मंत्री बनाने का नियम है, 10 प्रतिशत मंत्री बनाने का नियम है। तो मंत्री परिषद की संख्या कौन से संविधान संशोधन से डिसाइड की गई? 91 नंबर के संशोधन 2003 के अनुसार केंद्र में लोकसभा और राज्य में विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक और संख्या में 12 से कम सदस्यों को मंत्री नहीं बना सकते। दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश में 10 प्रतिशत मंत्री बनाए जा सकते हैं या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए, जैसे जम्मू कश्मीर के लिए भी यही नियम है। अब मैं आपको इसके आधार पर उदाहरण बताता हूं, एग्जाम्पल्स बताता हूं, इसके आधार पर क्या एग्जाम्पल्स हैं। देखिए, एक सरल सा उदाहरण समझ लो आप, इसको ऐसे जान लीजिए, जैसे राजस्थान की विधानसभा, राजस्थान की विधानसभा में 200 सदस्य हैं। राजस्थान की विधानसभा में कितने मेंबर हैं? 200। 200 सदस्य हैं। राजस्थान की विधानसभा में कितने मेंबर हैं? 200। 200 का 15 प्रतिशत 30 मंत्री, यानी राजस्थान में अधिकतम कितने मंत्री बन सकते हैं? 30 मंत्री। तो एक तो हो गया मुख्यमंत्री प्लस 29 हो गए मंत्री। न्यूनतम का नियम कितने का है? 12 का। न्यूनतम कितने? 12 मंत्री। तो एक तो हो गया मुख्यमंत्री प्लस 11 मंत्री। ये बहुत एग्जामों में आया राजस्थान में, अनेक एग्जामों में पूछे हुए प्रश्न, ऐसे कैसे जो मैंने लैंग्वेज लिखी है यही मिलेगी आपको, हो सकता है। उसके बाद है, हम बात करें सिक्किम की, तो सिक्किम की विधानसभा में 32 सदस्य, 32 सदस्य का 15 परसेंट पांच मंत्री। अब पांच मंत्री का तो कोई रूल ही नहीं है, पांच मंत्री का तो कोई नियम ही नहीं है, तो वहां पे न्यूनतम, न्यूनतम कितने मंत्री? 12 मंत्री। यानी एक तो हो गया मुख्यमंत्री एक तो हो गया मुख्यमंत्री प्लस ग्यारह मंत्री। एक तो मुख्यमंत्री प्लस कितने मंत्री? ग्यारह मंत्री बनाए जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे दिल्ली का, जैसे केंद्र शासित प्रदेश का। तो दिल्ली की विधानसभा में कितने? दिल्ली की विधानसभा में सत्तर सदस्य, सेवेंटी, सत्तर सदस्य का कितना परसेंट? टेन परसेंट। कितने मंत्री? सात मंत्री। तो एक तो हो गया सीएम प्लस, एक तो हो गया कौन? मुख्यमंत्री प्लस कितने मंत्री हो गए? एक मुख्यमंत्री प्लस छह मंत्री बनाए जा सकते हैं, सिक्स मिनिस्टर बनाए जा सकते हैं। इस प्रकार से मैंने आपको उदाहरण दे दिया। राजस्थान की विधानसभा में 200 सदस्य हैं, उसका 200 का 15 परसेंट तीस मंत्री, एक मुख्यमंत्री उनतीस मंत्री, न्यूनतम 12 मंत्री, एक मुख्यमंत्री एक मंत्री। सिक्किम विधानसभा में बत्तीस सदस्य हैं, बत्तीस का पंद्रह परसेंट पांच, पांच का तो कोई नियम ही नहीं है, तो न्यूनतम बारह मंत्री, एक मुख्यमंत्री प्लस ग्यारह मंत्री। दिल्ली की विधानसभा में सत्तर सदस्य का दस परसेंट मंत्री कितने हो गए? दस परसेंट मंत्री, तो दस परसेंट मंत्री कितने बनेंगे? यहाँ पे दस परसेंट मंत्री की अगर बात की जाए तो कितने बनेंगे? एक हो गया सीएम, ध्यान रखो सीएम लिखा मैंने, सीएम प्लस छह मंत्री। इस प्रकार से ये नियमबद्धता बनी हुई है, इनका जो है संख्या के निर्धारण की नियमबद्धता स्थापित की गई है। इसके अलावा और अपन देखें अन्य शक्तियां, अन्य शक्तियां, तो मुख्यमंत्री राज्य की कार्यपालिका का, राज्य की कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है, वास्तविक प्रधान होता है। अगली बात, राज्य सरकार का प्रमुख प्रवक्ता, राज्य सरकार का प्रमुख प्रवक्ता होता है, राज्य सरकार का प्रमुख प्रवक्ता होता है। और नीति आयोग में, नीति आयोग में राज्य का प्रतिनिधित्व करता है, नीति आयोग में वह राज्य का क्या करता है? प्रतिनिधित्व करता है और राज्य आयोजना बोर्ड का अध्यक्ष होता है। राज्य आयोजना बोर्ड का अध्यक्ष होता है। राज्य आयोजना बोर्ड का वह क्या होता है? अध्यक्ष होता है और अंतरराज्यीय परिषद में भारत का प्रतिनिधित्व करता है। अंतरराज्यीय परिषद में राज्य का, अंतरराज्यीय परिषद में राज्य का वो प्रतिनिधित्व करता है अंतरराज्यीय परिषद के अंतर्गत। और क्रमवार वह क्षेत्रीय परिषद में क्रमवार जो आकारादिक्रम नाम के अनुसार आता है, क्रमवार वह क्षेत्रीय परिषद में अध्यक्ष के रूप में भूमिका निभाता है। अध्यक्ष के रूप में भूमिका निभाता है। अध्यक्ष के रूप में वह भूमिका का निर्वहन करता है या भूमिका निभाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके बारे में तो हम बात करते हैं इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए उप मुख्य मंत्री, उप मुख्यमंत्री। ये बहुत छोटा सा टॉपिक है। संविधान में इस पद का वर्णन नहीं है, संविधान में इस पद का वर्णन नहीं है। राजनीतिक संतुष्टि के लिए इस पद का आवश्यकता अनुसार सृजन किया जाता है। राजनीतिक संतुष्टि के लिए आवश्यकता के अनुसार इस पद का सृजन किया जाता है। तो इसको क्या कह सकते हो? गैर संवैधानिक पद। गैर संवैधानिक पद। संविधान में पद का वर्णन नहीं है। और अनुच्छेद एक सौ छियासठ के तहत तहत का मतलब है संविधान में कहीं लिखा होना है, लेकिन इसके तहत पद का सृजन किया जाता है। कार्य संचालन व्यवस्था के तहत पद का सृजन पद का सृजन किया जाता है। इस पद का सृजन किया जाता है। शपथ का उल्लेख नहीं है। शपथ का उल्लेख नहीं है। वह कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ लेता है। राज्यपाल दिलाता है, शपथ लेता है। कैबिनेट मंत्री के रूप में वह शपथ लेता है। करता क्या है इसका काम? मुख्यमंत्री की अनुपस्थिति में कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता करना। वैसे उसके पास कोई ना कोई डिपार्टमेंट तो होता ही है, उसके पास कोई ना कोई विभाग तो होता ही है। चलो रिपीट करते हैं। उप मुख्यमंत्री, डेप्यूटी सीएम, उप मुख्यमंत्री, संविधान में इस पद का वर्णन नहीं है तो इसको गैर संवैधानिक पद बोलते हैं। राजनीतिक संतुष्टि हेतु इस पद का आवश्यकता के अनुसार सृजन किया जाता है, ऐसा नहीं कि हर बारी बनता है। और अनुच्छेद एक सौ छियासठ के तहत पद का सृजन किया जाता है कार्य प्रणाली संसदीय सॉरी विधानसभा के कार्य संचालन व्यवस्था के तहत। शपथ का उल्लेख नहीं है, वह कैबिनेट मंत्री के रूप में ही शपथ है लेता है। उसके बाद है मुख्यमंत्री की अनुपस्थिति में कैबिनेट की बैठकों की वह अध्यक्षता करता है, कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता करता है। अब हम बात करेंगे अगला पॉइंट, यहां पे मुख्यमंत्री देखिए, यहाँ एक बॉक्स में तो मैं लिखूँगा मुख्यमंत्रियों के नाम और दूसरे बॉक्स में मैं लिखूँगा उप मुख्यमंत्रियों के नाम। मुख्यमंत्री कौन और उसके कार्यकाल में उप मुख्यमंत्री कौन? मुख्यमंत्री कौन और उसके कार्यकाल में उप मुख्यमंत्री कौन? यहाँ अपन ये चर्चा करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे जय नारायण व्यास, जय नारायण व्यास, भैरव सिंह शेखावत, भैरव सिंह शेखावत, अशोक गहलोत, अशोक गहलोत, अशोक गहलोत, अशोक गहलोत, अशोक गहलोत। अब मुख्यमंत्री कौन बना? टीकाराम पालीवाल, टीकाराम पालीवाल। तो जयनारायण व्यास जब मुख्यमंत्री थे तो उप मुख्यमंत्री कौन था? टीकाराम पालीवाल। फिर आते हैं हरिशंकर भाभड़ा, फिर बनवारी लाल बैरवा, नेक्स्ट कमला बेनीवाल, कमला बेनीवाल। और अभी लास्ट टाइम कौन थे? सचिन पायलट, सचिन पायलट। तो एक तरफ तो मैंने मुख्यमंत्रियों के नाम लिखे हैं, दूसरी तरफ उप मुख्यमंत्रियों के नाम लिखे हैं। ये राजस्थान की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री थी और राजस्थान का वह मुख्यमंत्री जिनके जिनके तीनों कार्यकाल में उप मुख्यमंत्री बने, तो ये कौन है? अशोक गहलोत। और सबसे मुख्य बात, राजस्थान का वह व्यक्ति जो पहले तो बना मुख्यमंत्री, उसके बाद बना उप मुख्यमंत्री, कौन है? टीकाराम पालीवाल। ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए एग्जाम की दृष्टि से, यह पॉइंट भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, मुख्यमंत्री के टॉपिक के ऊपर हमने बड़े सुंदर तरीके से विस्तार पूर्वक चर्चा की। धन्यवाद।